हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एस सी ई आर टी के द्वारा शुरू किया गया पठन अभियान के तहत कक्षा छठी, सातवीं और आठवीं की वर्कशीट, और ये है वर्कशीट नंबर दस, जो कि 28 जनवरी 2022 की वर्कशीट है। तो बच्चों, सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। चलिए इस वर्कशीट को हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, संख्याओं के क्रमानुसार बिंदुओं को जोड़िए और प्राप्त चित्र में रंग भरिए। तो यहाँ पे हमें कुछ नंबर्स दे रखे हैं, इन सभी नंबर्स को एक सीक्वेंस में हमें लगाते जाना है, मतलब ज्वाइन करना है, और उसके बाद जो फाइनली पिक्चर हमारे सामने आएगी उसको हमें कलर करना है। तो देखिए, एक से लेकर बाईस तक तो इन्होंने ज्वाइन कर रखा है। तो बाईस के बाद आता है नंबर तेईस, चौबीस, फिर पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, और इस तरीके से आप अगले अगले नंबर के साथ इसको ज्वाइन करेंगे। तैंतीस है, उसके बाद चौंतीस है, उसके बाद आ जाएगा पैंतीस। तो फाइनली मैं पूरा ज्वाइन करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो फाइनली आपको ये कुछ पिक्चर मिलेगी और आप इसको कलर कर सकते हैं। अब यहाँ पे दूसरा प्रश्न है कि चित्र में सबसे आखिर में आपने किस बिंदु को जोड़ा। तो बच्चों देखो, यहाँ पे है सबसे आखिर वाला बिंदु, यानी है एक सौ चौबीस, वन ट्वेंटी फोर, ठीक है। तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित संख्याओं में अंकों की संख्या को लिखिए। अब यहाँ पे हमें कुछ संख्याएं दे रखी हैं। देखिए 96, 3 और 315। हमें लिखना है कि इन संख्याओं में कितने अंक हैं। तो 96 में 1, 2, 2 अंक हैं, 3 में सिर्फ एक अंक है। 300 अगर 15 में हम देखते हैं तो 1, 2, 3, यहाँ पे 3 अंक हैं। तो इस तरीके से आप इन संख्याओं में अंकों की संख्या को लिखेंगे, ठीक है। अब इसके बाद चौथे प्रश्न में हमें कह रखा है कि इन चिन्हों का प्रयोग करते हुए उपरोक्त तीन संख्याओं को यानी कि 96, 3 और 315 को बढ़ते एवं घटते क्रम में लिखिए। तो सबसे पहले हमें बढ़ते क्रम में लिखना है। बढ़ते क्रम का मतलब होता है छोटे से बड़े की तरफ जाना, जिसको हम आरोही क्रम भी कहते हैं। तो सबसे पहले हम छोटा लिखेंगे यानी कि 3, उसके बाद लिखेंगे हम छियानवे और उसके बाद लिखेंगे 315। अब इसके बाद क्या करना है, इसको घटते क्रम में लगाना है। घटते क्रम का मतलब होता है कि बड़े से छोटे की तरफ जाना, यानी सबसे बड़ा नंबर पहले लिखेंगे 315, उसके बाद आ जाएगा छियानवे और उसके बाद आ जाएगा 3। अब देखो क्वेश्चन में हमें कह रखा था कि हमें चिन्हों का इस्तेमाल करना है, इन वाले चिन्हों का इस्तेमाल। तो हम करते क्या है कि इस चिन्ह का जो ये वाला साइड है वो उसी साइड होता है जहाँ पे बड़ी संख्या होती है। तो इसको हम ऐसे वाला चिन्ह से दिखाएँगे, क्योंकि इसका जो माउथ है वो ओपन किस साइड रहेगा, बड़ी संख्या की साइड। अब अगले में क्या होगा, निशान ऐसा हो जाएगा क्योंकि इस केस में बड़ी संख्या इस साइड है, ठीक है? और यहाँ पे भी हम ये निशान लगाएँगे। तो इस तरीके से हम इन संख्याओं को पहले बढ़ते क्रम में और फिर घटते क्रम में अरेंज कर देंगे। तो चौथा प्रश्न कंप्लीट हो गया हमारा। चलिए देखते हैं अब अगला प्रश्न। पांचवें प्रश्न में हमें कह रखा है कि इन संख्याओं को घटते क्रम में लगाइए। घटते क्रम का मतलब है कि पहले बड़ी संख्या, फिर उससे छोटी संख्या और छोटी संख्या की तरफ़ हमें बढ़ते जाना है। तो इनमें सबसे बड़ी संख्या है 112, उससे छोटी संख्या है 100, 100 के बाद देखिए अगली जो छोटी संख्या है वो है अठानवे, अठानवे से जो छोटी संख्या है वो है 60 और 60 के बाद जो सबसे छोटी संख्या है वो है 4। तो इस तरीके से आप पांचवा प्रश्न हल करेंगे। और छठे प्रश्न में हमें कह रखा है कि चित्र में प्रयुक्त किन्हीं भी चार संख्याओं को बढ़ते क्रम में लिखिए। तो ऊपर जो चित्र बना रखा है उनमें से हम कोई सी भी संख्या ले लेते हैं, जैसे मान लेते हैं, और उनको क्या करना है, बढ़ते क्रम में लगाना है, यानी छोटे से बड़े की तरफ जाना है। जैसे मान लो हम लिख देते हैं अस्सी, फिर हम लिख देते हैं एटी सेवन, उसके बाद हम लिखते हैं नाइन्टी थ्री और उसके बाद हम लिख देते हैं हंड्रेड। तो कोई भी चार संख्या लेनी थी तो हमने ये चार संख्या लेके इसको बढ़ते क्रम में अरेंज कर दिया है। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी मैथ्स की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.